आप सभी को नमस्कार। मैं हूँ Manish Pant और रेडियो पोएट्री के लिए सुनिए मेरी एक कविता जिसका शीर्षक है सच के बहुत आगे। तुमने शायद न देखी हो, तुमने शायद न देखी हो, पर मैंने देखी है पिघलती सड़क कोलतार की उतने ही करीब से जितने करीब से देखा था फुटपाथ पर गलते उस बेबस जिस्म को। दर्द उतरता है उन आँखों में शाम के धुंधलके की तरह। दर्द उतरता है उन आँखों में शाम के धुंधलके की तरह, क्योंकि पेट होता नहीं मोहताज कभी भी किसी राम, शाम या सलीम के लेबल का। उतर कर ड्राइंग रूम की दीवारों से आ गई है वह औरत सड़क पर। उतर कर ड्राइंग रूम की दीवारों से आ गई है वह औरत सड़क पर, पिघलने को कोलतार की तरह एक बार फिर जम जाने को और रौंदे जाने को अनगिनत पाँवों के नीचे। सपने शायद होते हैं घरौंदे रेत के। सपने शायद होते हैं घरौंदे रेत के, जन्म होता है जिनका हर पल नष्ट होने के लिए ही टकराकर किसी भूखे समुद्र की निगाहों से। भूख, पेट, सपने, आँखें। भूख, पेट, सपने, आँखें, सब होता जाता है गडमड और मेरी आँखों के सामने तस्वीर उभरती है एक सूखे पिचके बच्चे की, रौंदी जा रही है माँ जिसकी सदियों से अनवरत आपके, मेरे और उनके पाँवों के नीचे। रौंदी जा रही है माँ जिसकी सदियों से अनवरत आपके, मेरे और उनके पाँवों के नीचे और हम हम हथेलियों पर लिए खून की छाप खड़े हुए हैं चुपचाप, झेल रहे हैं शाप मनुष्य होने का। चढ़ गया है पीलिया बुखार हमें, खंडित हो गई है अस्मिता हमारी। चढ़ गया है पीलिया बुखार हमें, खंडित हो गई है अस्मिता हमारी। सोचता हूँ मैं कि क्यों न दफन कर दूँ इस दुनिया को कब्र गाहों में, ताकि फिर न जन्मे कोई बच्चा लिए एक हाथ में हथकड़ी और दूसरे हाथ में लकवा। ताकि फिर न जन्मे कोई बच्चा लिए एक हाथ में हथकड़ी और दूसरे हाथ में लकवा। लेकिन जानता हूँ मैं कि कोलतार फिर पिघलेगा। लेकिन जानता हूँ मैं कि कोलतार फिर पिघलेगा और ड्राइंग रूम की दीवारों के बीच होती रहेगी चर्चा एक और बेबस पारों की, मेरा भारत महान और लेट्स लव our country के नारों के बीच। और ड्राइंग रूम की दीवारों के बीच होती रहेगी चर्चा एक और बेबस पारों की, मेरा भारत महान और लेट्स लव our country के नारों के बीच। आखिर कब तक सुनेंगे हम उस माँ का प्रलाप? आखिर कब तक सुनेंगे हम उस माँ का प्रलाप? आखिर कब तक खड़े रहेंगे हम यूँ ही चुपचाप लिए हथेलियों पर खून की छाप? Thank you.